क्रिकेटर मतो भोड़ जुद्धेव छक्का हकान शाकी बलहसान वीपुल भोटेर ब्यावधाने जोई होन विश्योशेरा एक क्रिकेट अल्राउंडर मागुरा एक आशोने प्रथम बारेर मतो भोटेर माठे आउ मिलगे प्राक्ति शाकित पान एक लाग पोचाशी हाजार तीनशो अस्टो आशिपुल असलाम अल्रीकूम वीवर्ज मैं हूँ एहसान खान और आप देख रहे हैं हमारा योटूब चैनल एहसान रियक्शन विद जी चुकी है और प्राइम विनिस्टर इस बार चोथी बार फिर बनने जा रही है शेख हसीना वाजद जी हां बंगा बंदू शेख मुझीब रह्मान की ये बेटी है और लगातार इन्होंने एक रिकार्ड भी बना दिया है कि तीन बार इनकी कंजेक्टिवली हुकूमत र रही है अब जनाब ये चोथी बार भी वजिर आज़म बंगलादेश बनने जा रही है लेक्शन की पार्टी जी चुकी आवामी लिक बी एनपी और जमाते इसलामी ने लेक्शन का बाइकट कर दिया था उन्होंने लेक्शन ये नहीं लड़ा वो कह रहे हैं कि फ्री और फ सबसे बड़ी खबर ये है कि शाकीब लहसन जो पहली दफ़ा मले बन चुके हैं शाकीब लहसन इस वक्त जनाब बंगलादेश की सियासत में आ चुके हैं और बंगलादेश की तरफ से पहले मले बन चुके हैं जो जनाब अब उनका जो सियासी करियर है उसका मैगोरा से वो इस तरह दूसरे मशर्फ मुर्तजा दूसरी बार MLA बन चुकी हैं इनके जो मुखालिक थे इनका जो कम्पिटेटर था उनको बड़ी शिकस्त दी है बहुत बुरी शिकस्त दी है एक लाग पचासी हजार एक लाग नवे हजार इतने ज्यादा वोट मिले हैं मशर्फ आरे बारे नाजरीने किनांड बहुत बड़ा च्खका मारा है और मगोरह से वो शिकस जी चुके हैं आवामे लीक की तरफ से नोका इनका इनका एंदखावी निशान था वहां से एलकशन लड़े हैं लेकिन शाकीव के बार में इस वक्त बहुत एक और भी कॉंट्रावर्स है सोशल मीडिया पर आपने देखा कि एक थपड जड़ा है शाकीब ने और वो कुछ तंग होने की वीडियो थी उनको किया जा रहा था लेकिन फिर उन्होंने थपड रसीद कर दिया है इसकी उपर भी बात करेंगे लेकिन जी बड़ी खबर ये है कि देखे पाकिस्तान में खान भी जी चुके हैं फिर प्राइम मिनिस्टर बने और अब हमारे जनाब बंगला देश में भी ये देखा जा रहा है कि वहां पर करिक्टर को कितनी ज्यादा इज़त रिस्पेक्ट मिलती है मशर्फ मुर्तदा बताते हैं कि उनके पास एक बाइक है बहुत पुरानी बा और दूसरी बार भी उनको मेले बना दिया है वो इलेक्शन ऑलरीन छी चुके हैं बंगला देश की एलेक्षन कैसे है कैसे रहे क्या फ्री अंट फ़े ऋलेक्शन हुए इस सब आपक की उपर हम बात करेंगे लेकिन पहले हम जनाब शाकीम के बारे में मशर्फ मुर्दा के पोथे क Works Was प्राथ्थी लड़ाई करे छेन। एर मध्धे केउद दोलियो भावे आबार केउद दले टिकित नापे शतम्त्र हिशेबे लोड़े छेन। भोर्ड जुद्धे कतोटा काइदा करते पिरे छेन। एशब तारोकारा। दशे दश एई स्लोगान निये धाका दश आशोने प्रथमबारे मतो दादुष जातियो निर्वाचने नौका प्रतिके लड़ाई करें बांगला चलो चित्रे हटात ब्रिष्टि खातो नायोक फेर्दो जाहमेद। प्रथमबार निर्वाचने अंख्षोने एई चमोग दे क्रिकेटेर मतो भोर्जुद्धेव छक्का हाकान शाकी बाल हासान बिपूल भोटेर ब्याबोधाने जोई हन बिश्योशेरा एक डिके डॉल्ला उन्डार। मागुरा एक आशोने प्रथमबारेर मतो भोटेर माठे आउमिलिगेर प्राक्ति शाकीप्पान एक लाख पचा नियेने छेन शामाजिक जोगाजोग माध्ध मेर परिचीतो मोग सोयद सायदुल्हक शुमन बैरिस्टर शुमन नामे इताके बेशी चेनेर मानुष। शतन्तो प्राथ्थी शेबे एक लाख 59,009 भोट पान्तिनी एदिके शुमनेर काछे धराशे इहन बट्तमान बेशाम बीमान परी बहनों पर्जोटन प्रतिमंत्री एडफोकेट महभुबाली। दुईबारेर एई संग्षोस सदशुपे एछेन 59,500 तिताल लिश्बोट। फास्टेस्ट पुर्जी ओशेरा ओफारे बांगला लिंग के जीत बेन शाब शमय। बांगला लिंग फास्टेस्ट पुर्जी। चाकीबल हसन जनाब अमेल मुन्तखब हो चुकी हैं लेक्शन जी चुके हैं और दूसरी तरह मशर्फ मुर्तजा भी जी चुके हैं सावी कप्तान हैं दोनों बंगला देश के लेकिन बड़े मारजन से बिग मारजन से इनोंने विक्टरी हासल की है कहां एक सो पचासी एक खाक 55,000 वोट और कहां सिरफ 25,0022,45,50,30 ने से जो मिक्शन वोट नी हम उनके कंप्टरी ने उनके जो मकाबले में थे वो उमीदवार हार चुका है जाती हो पार्टि का उमीदवार हार चुका है नोका जिसका निशान था याईर अवामी लीग का उमीदवार कैंडिड़े हैं, उनके मुकाبلे में बहुत कम वोट लिए गए है, इसका मतलब ये हुआ है कि हो बिला म्काबला एलेक्षिन जी चुके है ईनके म्काबले में कोई है ही नही था इनकी इतनी ज्यादा मकबूलित है और इतनी ज्यादा इनकी पापुलर्टी देखा अपने बंगला देश में किस तरह से वो अपने हीरो को सल्यूट करते हैं अपने हीरो का वो करते हैं रिस्पेक्ट देते हैं और किस तरह से उन्होंने जनाब शाकीबल हसन को स्यासत के मेदान में भी कितनी ज्यादा इज़त बख्शी है रिस्पेक्ट दी है और मशर्फ बिन पुछ भी नहीं वो कहते हैं कि यही वजा है कि लोगों के दिलों में मशर्फ बिन मुर्तजा घर कर चुके हैं लोग इनके साथ प्यार प्रें मुभ्बत लफ करते हैं और जिसके वज़ा से 2018 में भी इनको ऐलेक्शन जित वाया और 2024 में भी इनको ऐलेक्शन बड़ी वाजे बरतरी से ये इलेक्शन जीत चुके हैं खैर दोनों सूपरस्टार को मेरी और मेरी पूरी टीम की तरफ से पाकिस्तान से आप सब को बहुत बहुत मुबारक हो हम अमीद करते हैं कि आप बंगलہ देश की बेहतरी के लिए काम करेंगे और जो नए आने वाली हकूमत है शेख Ridzina की वो बंगलादेश की बेहतरी के लिए इसी तरह काम करती रहेंगी नेक्स वीडियो में हम बात करेंगे किया इस election को accept कर लिया गया है बड़ी बड़ी सूपर पार्क की तरफ से या नहीं जो उनकी observers टीम आई थी आके जो जाइजा लेती हैं जो देखती हैं सर्वे रिपोर्ट्स कटिक करती हैं आया के election ठीक हुआ है free and fair हुआ है या नहीं हुआ इसमें रिग किया गया है election को धंदली हुई है क्या कहना है अमेरिका के observer टीम का think tank का क्या कहना है UK का क्या कहना है Russia की टीम का इस सब के ओपर Indian specially उनका उनकी जो observer टीम है उनके इसके ओपर क्या react है इस सब कुछ मैं आपको नेक्स वीडियो में बताऊंगा जुड़े रहेगा नेक्स वीडियो तक और तब तक के लिए Allah हाफिज